हमारे पास कुछ पेशन्ट ऐसे आते हैं who say that we don't have concentration किसी एक चीज़ पर हम focus नहीं कर सकते continuous thoughts आते रहते हैं, vivid प्रकार के thoughts आएंगे एक बार tennis player बनने का thought आता है, एक बार businessman बनने का thought आता है एक बार thought आता है कि मैं पढ़ाई करके बड़ा officer बनूँ एक बार thought आता है कि मैं परदेश जाओ, तो ऐसे crowding of thoughts होते हैं confusion होता है, एक चीज़ पर concentration नहीं होता है उसके लिए remedy है, white chestnut, the back flower remedy दोस्तों, back flower remedy एक बहुत ही खोमेपेती जैसा ही principles पर काम करने वाले हैं this was discord by Edward Park बहुत उनने परिश्वरम करके यह किया है इसका central theme है कि lack of concentration basically because of crowding of thoughts, basically because of confusion basically because of overthinking, यह सब चीज़ एक साथ अगर आएं तो white chestnut remedy आप जरूर इस्तमाल कर सकते हैं खोमेपेती is amazing, bath flower remedy also is amazing this is a theme of white chestnut और हमने बहुत patients को, especially बच्चों को माताएं आती है, बच्चा हमारा focus नहीं कर रहा है पढ़ाई नहीं कर रहा है, confusion है, कुछ भी बोलते रहता है doctor को मिलता है तो कहता है, मुझे doctor बनना है engineer को मिलता है तो करता है, मुझे engineer बनना है विराट कोली जब चक्के मारता है तो कहता है, विराट कोली बनना है विराट कोली का, अगर सूरे कुमार यादों ने century बनने तो next day विराट कोली से वो सूरे कुमार यादों को पसंद करता है athletics करता है तो वो जैवेलिन थो हाथ में लेके तो confusion इतना है, कर इतना है, focus नहीं है, concentration lack है तो इसका मतलब यह नहीं कि जब बच्चे तुरन ठीक हो जाएंगे मगर अगर आप white chestnut डवाई इस्तमाल करेंगे तो जरूर इसका फायदा होगा, he will be able to focus more दोस्तों यह हमने वीडियो किया है जानकारी के लिए इसका मतलब यह नहीं कि आप दवाई उठाएं और चालू करें प्लीज कंसल्ट अ गुड लोकल होमेपिथिक डॉक्टर या बाग फ्लावर थेरेपिस्ट और उससे ही यह दवाई आप लें इन प्रॉपर इंस्टॉक्शन और गाइडन्स नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर रावल जोशी आपको वापिस कहना चाहता हूँ कि mind and mental health is very very important आज का दिन है क्या आज तारीख है 11 September है किसी बहुत बड़े अभिनेतरी के फादर ने suicide किया है बहुत बुरा लगता है बहुत ही बुरा लगता है suicide कोई भी करे बड़ों की बात नी कर रहा हूँ कोई भी करे क्यों होना चाहिए डिप्रेशन इतना बढ़ गया है और बाख flower आपके मानसिक संतुलम रखने के लिए बहुत बहुत यूसर होगा नमस्कार दोस्तों प्लीज अगर आपको मेरे से टच में रहना है तो you can just message me take care